नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study I Q education platform पे। आज जुडिशरी की सीरीज में हम समझेंगे एक Latin maxim ignorantia juris non excusat, और साथ ही साथ ये देखेंगे कि इंडियन कोर्ट्स ने इसको कब से अप्लाई करना शुरू किया। अगर आप स्टेट जुडिशरी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके कोर्सेज आप हमारे यहाँ से परचेज कर सकते हैं। ये कोर्सेज Prelims Mains दोनों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किए गए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक दिए हुए हैं, वहां से आप एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही साथ आप studyiq पे विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरी जितनी भी वीडियोज आती हैं इन सबकी पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम चैनल @KapilLive से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे @KapilSikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। समझते हैं लैटिन मैक्सिम का मतलब क्या होता है। Ignorantia juris non excusat. Ignorantia का मतलब इग्नोरेंस, ज्यूरिस का मतलब लॉ, नॉन का मतलब नो और एक्सक्यूजेट का मतलब excuse. That means ignorance of law is no excuse. यहां पे कोर्ट ये प्रिज्यूम करके चल रहा है कि हर कोई लॉ से अवेयर है। Let us से आप एक रोड पे ड्राइव कर रहे हैं, उस रोड पे एक स्पीड लिमिट है ड्राइविंग की। अब आपने वो स्पीड लिमिट ब्रीच की, अब आपको एक चालान मिला, आपका चालान हो गया। अब आप ये नहीं कह सकते कि मुझे नहीं पता था कि यहाँ पे एक स्पीड लिमिट है, ठीक है, क्योंकि एक लॉ वहां पे बना हुआ है। अगर आपको लॉ की इग्नोरेंस है, अवेयरनेस नहीं है, तो आप एक्सक्यूज नहीं ले सकते एक्विटल का। आप ये नहीं कह सकते कि मैं, मुझे एक्यूज ना बनाया जाए क्योंकि मुझे लॉ का ज्ञान नहीं था, नॉलेज नहीं थी। सिमिलरली अगर आपने लेटर से किसी ने किसी का मर्डर किया, अब वो मर्डर करने के बाद ये बोले कि मुझे ये नहीं पता था कि मर्डर करके सात साल की सजा होती है, नहीं तो मैं नहीं करता, मैं तो ये सोच के चल रहा था कि दो तीन साल में हम छूट जाते हैं। तो इस तरह से अगर आप लॉ का इग्नोरेंस आपको है तो फिर आप उसका एक्सक्यूज नहीं ले सकते। कोर्ट का ये मानना था, जब ये वेस्टर्न ज्यूरिस्प्रूडेंस में, इंग्लिश ज्यूरिस्प्रूडेंस में ये लॉ, ये मैक्सिम लाया गया, तो रीजन ये था कि लोग एस्केप लाइबिलिटी बना लेते थे, क्राइम करते थे और फिर कहते थे कि हमें तो क्राइम की नॉलेज ही नहीं थी, इसलिए अब हमारा जो इग्नोरेंस है उसके बिहाफ पे हमें छोड़ दिया जाए। इसी की वजह से एक मिनिमम लीगल लिटरेसी की जो वेस्टर्न कोर्ट्स हैं वो बात करते हुए आए हैं, वो कहते हैं एटलीस्ट इतना आपको ज्ञान होना चाहिए कि आपके राइट्स और ऑब्लिगेशंस क्या हैं, इन चीजों की नॉलेज आपको होना चाहिए। तो एक बेसिक राइट्स और ऑब्लिगेशंस हर सिटीजन को पता होने चाहिए, बेसिक लॉ हर सिटीजन को पता होना चाहिए। तो फिर यहाँ पे आप एक डिफेंस नहीं ले सकते इग्नोरेंस का। अगर हम बात करें जस्टिस होम्स की, तो होम्स का भी यही कहना था कि लॉ में लोग एक्सक्यूज ले लेते हैं, क्राइम करने के बाद एक्सक्यूज ले लेते हैं, जस्टिफिकेशन ये देते हैं कि हमें तो लॉ के बारे में नॉलेज ही नहीं थी। तो इस तरह का रेशनल जो है, इग्नोरेंस का जो रेशनल है वो नहीं एक्सेप्ट होगा, नहीं तो फिर हर कोई जो है वो प्लीड करता रहेगा इग्नोरेंस और कोर्ट किसी को भी कन्विक्ट नहीं कर पाएंगे। कोर्ट का समय बहुत जाया होगा, कोर्ट्स बैठेंगी, काम करेंगी, लेकिन कभी भी एक प्रॉपर जजमेंट पे नहीं पहुंच पाएंगी, क्योंकि लोग यही कह के निकल जाएंगे कि हमें नॉलेज नहीं थी इस लॉ की। अगर आप इंडियन कोर्ट्स की बात करें तो इंडियन कोर्ट्स में ये case M H George case से, ये maxim M H George case से आया। एम एच जॉर्ज केस ने अपहेल्ड किया इस डॉक्ट्राइन की वैलिडिटी को इंडिया में। यहाँ पे जस्टिस ने इस डिलीवर जजमेंट डिलीवर करते समय ये कहा कि नॉलेज ऑफ लॉ जो है वो यहाँ पे इतना रेलेवेंट नहीं है, बस इतना आपको पता होना चाहिए कि आपको सेंटेंस वगैरह पता, मतलब क्या सजा होगी। अब आपको इतना तो पता ही है ना कि किसी का मर्डर करने पे सजा मिलेगी, कितनी मिलेगी कोर्ट डिसाइड करेगा, तो यहाँ पे आप इग्नोरेंस प्लीड नहीं कर सकते। लेकिन एक ऑब्जर्वेशन भी दी गई थी डिसेंटिंग जस्टिस सुब्बाराव द्वारा, उन्होंने ये कहा कि ऐसा कोई भी केस जहां पे कोई कंपलसरी पब्लिकेशन की जरूरत नहीं है, ठीक है, अगर लेट से गवर्नमेंट कोई लॉ लेके आती है और गवर्नमेंट ये लिख देती है कि इस लॉ को हम पब्लिश नहीं करेंगे, बस ऐसे ही हम बता देते हैं कि ऐसा लॉ आ गया, तो फिर आप वहां पे मैक्सिम जो है इसको इन्वोक नहीं कर सकते। आइडिया बस यही है कि लॉ का पब्लिकेशन होना, सर्कुलेशन होना नेसेसरी नहीं है लॉ को जानने के लिए, ऐसा यहाँ पे कहा गया था। माना जाता नैरो थी जजमेंट। इसको बाद में यूनिवर्सल केस में इसको दिल्ली हाई कोर्ट ने फर्दर इलेबोरेट किया और ये कहा कि ये डॉक्ट्राइन एप्लीकेबल होगा जहां पे लॉ जो है वो प्रिंटेड है, ठीक है, और साथ ही साथ लोगों को अवेलेबल भी कराया गया है। तो ये मतलब इंपॉर्टेंट है कि सरकार कोई लॉ लेके आती है तो वाइड उसकी नॉलेज जो है लोगों तक पहुंचाए, लोगों को बताए कि अभी नया लॉ आ गया है, इसके अंदर ये सब चीजें जो है वो जुर्म है, ठीक है, यहाँ पे आप एक्यूज किए जा सकते हो, ये सब चीजों में आप एक अपराधी माने जाओगे। तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है कि when law is printed in official gazette तभी नहीं, इनफैक्ट लॉ जब तक पूरी पब्लिक को नहीं मिल जाएगा तब तक पब्लिक इस बात का एडवांटेज ले सकती है कि Ignorantia juris non excusat है। साथ ही साथ आनंद पी चनार केस में कोर्ट ने यही कहा कि Ignorance of Law जो है वो लीगल एजुकेशन से यूजुअली आता है, तो लोगों में अगर लीगल एजुकेशन कम होगी तो फिर Ignorance of Law की जो बात है वो बहुत ज्यादा आपको वाइडली मिलेगी। लोगों को लॉ के बारे में पता ही नहीं होगा, लॉ ब्रेक करते समय वो जानते ही नहीं कि जो वो काम कर रहे हैं वो लॉ के अगेंस्ट है। इसलिए कोर्ट ने यहाँ पे कहा कि बहुत वाइड लीगल अवेयरनेस की जरूरत है, तो गवर्नमेंट्स पब्लिश भी करें गैजेट्स को, लॉ को पब्लिश भी करें, कोई नया लॉ लेके आती हैं, और साथ ही साथ उसको वाइडली अलग अलग न्यूज़पेपर्स में आप देखते हैं प्रिंट होके आता है, कोई नया लॉ आता है तो उसके गैजेट की कॉपी अलग अलग जगह जगह पे प्रिंट की जाती है, सर्कुलेट की जाती है, इंटरनेट पे अपलोड की जाती है, तो एक तरह से ये सर्कुलेशन ही माना जाता है। लेकिन अगर हम बात करें आईपीसी की, तो आईपीसी में कुछ जनरल एक्सेप्शंस होते हैं कि कोई मिस्टेक ऑफ फैक्ट है, लेट अस से आप और मैं एक साथ पढ़ाई कर रहे हैं, सिमिलर पेन है हम दोनों का, आप मेरे मेरा पेन उठा के ले गए अपने पेन की जगह और अपना छोड़ गए, तो यहाँ पे इग्नोरेंस है आपको, आपको पता ही नहीं कि फैक्चुअल इग्नोरेंस है, क्योंकि पेन देखने में सिमिलर है तो हमारे बीच में एक फैक्चुअल इग्नोरेंस हो गई, क्योंकि सिमिलर पेन थे तो आप मेरा ले गए, तो यहाँ पे थेफ्ट नहीं माना जाएगा, यहाँ चोरी नहीं मानी जाएगी, यहाँ इग्नोरेंस है जो फैक्ट की वजह से, क्योंकि आपको फैक्ट के बारे में नहीं एग्जैक्ट ज्ञान था। साथ ही साथ इन्फेंसी है, कोई इन्फेंट है, उसको हम मान सकते हैं कि माइनर है, उसको नहीं पता लॉ किस तरह की सजा देगा। इंसेनिटी है, कोई भी मेंटल डिसऑर्डर है या कोई ऐसा पर्सन जो इंसेन है, पागल है, उसको पता ही नहीं कि लॉ क्या करेगा अगर मैं इस तरह का एक्ट करूंगा। तो यहाँ पे कुछ exceptions ignorantia juris non excusat के मिल जाते हैं। जुडिशरी को भी कुछ एक्सेप्शन मिलते हैं, जजेस को कई बार नहीं पता होता भाई उनको इग्नोरेंस होती है किसी एविडेंस की और वो जजमेंट दे देते हैं, तो वहां पे भी इस तरह के मैक्सिम अप्लाई हो जाते हैं। तो ये कुछ मैक्सिम्स के एक्सेप्शन है, इस मैक्सिम के कुछ एक्सेप्शन हैं जो आईपीसी में मेंशन है, तो ये सारी चीजें एक्सेप्शन की तरह काम करती है। अब यही वाइडली देखो माना जाता है कि अगर इंडिया में Ignorantia juris non excusat का एप्लीकेशन करना हो तो आपको मास लेवल पे लीगल अवेयरनेस करनी होगी और लीगल लिटरेसी जो है वो लोगों तक पहुंचानी होगी। जब तक इंडिया जो है लीगली लिटरेट नहीं होगा तब तक Ignorantia juris non excusat की जो प्रॉब्लम है, जो मैक्सिम है, ये यहाँ पे ठीक से अप्लाई भी नहीं हो पाएगा और साथ ही साथ लोग इसका डिफेंस बार बार मांगते रहेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे यहाँ की एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन जो है वो लीगली अनअवेयर है बहुत सारी इंप्लीकेशन से। तो आशा करता हूँ इस तरह के टॉपिक्स आपको अच्छे लगते होंगे। इस तरह के और मैगजीन्स में लाता रहूंगा। UPSC IAS प्री का मेंस के स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं फ्लैट 50% डिस्काउंट पे studyiq.com या फिर हमारे वेब बेस्ड, हमारे ऐप बेस्ड प्लेटफॉर्म से आप इसको परचेज कर सकते हैं। जुड़े रहिए हमारे साथ, मिलेंगे अगली फिर कभी ऐसी सीरीज में। तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.